आपको सोमवार के दिन ये सात संकेत मिलते हैं तो देवादिदेव महादेव आपकी भक्ति से प्रसन्न है और अब आपका बुरा समय समाप्त होने वाला है और आपके जीवन में अच्छे पर्व की शुरुआत होगी। देवादिदेव महादेव इस समस्त संसार के कन कन में वास करते हैं। शिव ही आदि है और शिव ही अनंत है। शिव जी ही पालक है और शिव जी ही संहारक है। शिव जी अपने भक्तों की रक्षा के लिए रौद्र रूप भी धारण करते हैं तो कभी सृष्टि के कल्याण हेतु हलाहल नामक भयंकर विष का पान भी करते हैं। कभी वे गुरु के रूप में इस समस्त संसार को योग का ज्ञान देते हैं तो एक बैरागी के रूप में वे अपने भक्तों के बीच स्वयं आकर रहते हैं। अतः शिवजी की महिमा अपरंपार है। शिवजी को भोलेनाथ भी कहा जाता है, क्योंकि वे अपने भक्तों में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करते हैं। जो भी भक्त सच्चे मन से शिवजी की आराधना करता है, वे उसकी मनोकामना अवश्य पूर्ण करते हैं। फिर भक्त चाहे दानव हो या मानव, देवता हो या पशु ही क्यों न हो, वे सभी पर अपनी कृपा बरसाते हैं। सोमवार का दिन भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। इस दिन भगवान शिव शक्ति रूप में सभी शिव मंदिरों में उपस्थित रहते हैं और अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। इसलिए शिव पुराण में सोमवार के दिन शिव जी की पूजा करने का विधान किया गया है। जो भी सच्चे मन से सोमवार के दिन शिवलिंग की पूजा करता है, शिव जी को उनकी प्रिय वस्तुएँ चढ़ाता है, दूध एवं जल से उनका अभिषेक करता है। शिव जी ऐसे व्यक्ति पर अपनी कृपा दृष्टि सदैव बनाए रखते हैं और उनके जीवन पर आने वाले संकटों को पहले ही हर लेते हैं। शिव जी जब अपने भक्त पर प्रसन्न होते हैं तो उसे कई प्रकार के संकेत देते हैं। यदि किसी व्यक्ति को ऐसे संकेत सोमवार के दिन मिलते हैं तो उसे समझ जाना चाहिए कि अब महादेव उसकी भक्ति से प्रसन्न है और जल्द ही उसके जीवन से बुरा समय समाप्त होने वाला है और उसके अच्छे दिन आने वाले हैं। ये संकेत प्रकृति द्वारा, पशु पक्षियों द्वारा या शिवजी के भक्तों द्वारा भी मिलते हैं। इसलिए आप भी इन संकेतों को अवश्य ही जान ले। तो चलिए जान लेते हैं उन संकेतों के बारे में। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देखने को मिल सके। साथ ही वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर करें। पहला संकेत, ब्रह्म मुहूर्त पर चंद्रमा के दर्शन। यदि सोमवार के दिन किसी व्यक्ति की नींद ब्रह्म मुहूर्त पर अचानक ही खुलती है और उसे आकाश में चंद्रमा के दर्शन होते हैं तो इसे शुभ संकेत माना गया है। उस व्यक्ति की भक्ति से महादेव प्रसन्न है और जल्द ही उसे कोई अच्छी खबर मिल सकती है। चंद्रमा शिवजी के मस्तक पर विराजमान है, इसलिए ब्रह्म मुहूर्त पर चंद्रमा के दर्शन होना अत्यंत ही शुभ माना जाता है। दूसरा संकेत, सफ़ेद नंदी के दर्शन। सोमवार के दिन यदि आप किसी कार्य के लिए घर से बाहर निकलते हैं और आपको रास्ते में सफ़ेद रंग के नंदी के दर्शन होते हैं तो इसे शिवजी का संकेत माना जाता है। शिवजी आप पर बहुत अधिक प्रसन्न है, नंदी शिवजी के वाहन है और अचानक सफ़ेद नंदी के दर्शन होना यह आपके जीवन में कुछ अच्छा होने का संकेत है। शिव जी की कृपा से आपको उस कार्य में अवश्य ही सफलता मिलेगी।
तीसरा संकेत, नाग देवता के दर्शन। भगवान शिव अपने गले में नागों को धारण करते हैं। शिव जी को नाग अत्यंत प्रिय है, इसलिए यदि आपको सोमवार के दिन नाग देवता के दर्शन होते हैं तो इसे भी शुभ संकेत समझना चाहिए। शिव जी आपकी पूजा से प्रसन्न है और नाग के दर्शन होना आपकी आर्थिक उन्नति को दर्शाता है। जल्दी आपकी दरिद्रता का अंत होगा और आप अपने जीवन में बहुत सारा धन प्राप्त करेंगे। चौथा संकेत, एकांत में स्त्री और पुरुष को देखना। यदि सोमवार के दिन आपको कोई पति पत्नी किसी एकांत स्थान पर बैठकर बात करते हुए दिखाई दे तो इसे भी शुभ संकेत माना गया है। यह स्वयं माँ पार्वती और शिवजी के दर्शन के समान है और आप जिस काम के लिए निकले हैं, उस कार्य में आपको अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी। पांचवा संकेत, काला कुत्ता। सोमवार के दिन घर पर काले कुत्ते का आना अत्यंत शुभ संकेतों में से एक माना गया है। इससे आपके घर से सभी प्रकार की नकारात्मकता का अंत होगा। यह संकेत है कि आपका बुरा समय अब समाप्त हो चुका है और अब आपका अच्छा समय शुरू हो चुका है। छठा संकेत, भरा हुआ घड़ा। यदि आप किसी काम से बाहर जा रहे हो और आपको रास्ते में पानी से भरा हुआ या दूध से भरा हुआ घड़ा दिखाई दे तो यह अत्यंत शुभ माना गया है। यह इस बात की तरफ़ संकेत करता है कि आप जिस काम के लिए जा रहे हैं, उस काम में आपको सफलता मिलेगी। सातवां संकेत, भस्म। यदि आपको सोमवार के दिन भस्म लगाई हुई व्यक्ति या फिर किसी स्थान पर भस्म दिखाई दे तो इसे भी शुभ संकेत माना गया है। सोमवार के दिन आपको भस्म लगाकर ही आगे बढ़ना चाहिए। सोमवार को भस्म का दिखाई देना यह दर्शाता है कि आपके जीवन में आने वाला कोई बड़ा संकट अब टल चुका है और अब आपको निश्चिंत होकर आगे बढ़ना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे बस सात संकेत। यदि सोमवार के दिन किसी को ये सात संकेत मिलते हैं तो शिवजी उसकी भक्ति से प्रसन्न है और अब उसका अच्छा समय आने वाला है। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।